पाँच ऐसे घरेलू तरीके या ऐसे पाँच खाने की चीज़ें जिनकी मदद से आप अपने फेफड़ों को मजबूत कर सकते हैं। आपने काफ़ी सारा पैसा खर्च किया है, आपने काफ़ी सारी मेहनत की है, आपने काफ़ी सारे उपाय अपना लिए, लेकिन आपके लंग्स जो हैं मजबूत नहीं हो पाए। आपको बार-बार एलर्जी होती है, बार-बार जुकाम होता है या फेफड़ों से संबंधित आपको बीमारियां हो जाती हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे अपने फेफड़ों को यानी अपने लंग्स को किस तरह से मजबूत कर सकते हैं और अपने लंग्स को बीमारियों से कैसे बचा सकते हैं। ये एक साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। इस वीडियो में जो भी चीज़ें आपको बताई गई हैं ये प्रॉपर तरीके से साइंटिफिकली अप्रूव्ड हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप सभी ने आज तक नहीं सुनी होंगी, लेकिन फेफड़ों को मजबूत करने के लिए बहुत सारी मेहनत आपको करने की ज़रूरत नहीं है। केवल पांच ऐसी चीज़ें, खाने की चीज़ें हैं जिनकी मदद से आप अपने लंग्स को बहुत अच्छे तरीके से मजबूत कर सकते हैं और लंग्स के अंदर जो बीमारियां हैं या जो एलर्जी जैसी शिकायतें हैं उन्हें भी आप दूर कर सकते हैं। तो ऐसे कौन से कौन सी पांच चीज़ें हैं जिन्हें खाने से आपके लंग्स की जो, अ, स्ट्रेंथ है वो बढ़ सकती है, आप अपने लंग्स को हेल्दी रख सकते हैं और अपने लंग्स को बीमारियों से बचा सकते हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर लोकेंद्र बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। लाइक करने से वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाता है और ये फ्री ऑफ कॉस्ट इन्फॉर्मेशन हर एक व्यक्ति तक पहुंच जाए, ये मेरी आप सभी से विनम्र निवेदन है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा चुकंदर के बारे में, जिसे इंग्लिश में वीट भी कहा जाता है। चुकंदर वैसे तो आपने सभी जानते होंगे कि चुकंदर खाने से खून बढ़ता है, ब्लड बढ़ता है और चुकंदर खाने से आपके लंग्स की जो फंक्शंस होती हैं वो भी बढ़ जाती हैं। लंग्स जब हमारे काम करते हैं तो एक साथ में कई सारी क्रियाएं होती हैं जिनके लिए अलग-अलग केमिकल्स की ज़रूरत होती है। चुकंदर के अंदर नाइट्रेट्स पाया जाता है और ये नाइट्रेट्स हमारे लंग्स फंक्शन के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। जब भी नाइट्रेट्स हमारे लंग्स के अंदर होता है या उसकी मात्रा बढ़ती है तो आपको ज़्यादा मात्रा बढ़ने पर परेशान भी कर सकता है, लेकिन जब नाइट्रेट्स हमारे लंग्स के लिए ज़रूरी होता है तो वो हमारे लंग्स के फंक्शन को बढ़ाता है, ये हमारे लंग्स को क्लियर करता है, ये हमारी ब्रीदिंग प्रॉब्लम जो होती है उसे ईजी करता है और ये हमारे डायफ्राम के फंक्शंस को भी बढ़ाता है। तो जब डायफ्राम का फंक्शंस बढ़ता है तो हमारे लंग्स का फंक्शन बढ़ता है, क्योंकि जब आपको कफिंग यानी खांसी आती है या आपको हिकअप्स आते हैं तो इसमें डायफ्राम का मेन रोल होता है। अगर डायफ्राम प्रॉपर तरीके से वर्क ना करे तो आप खांस नहीं पाएंगे। तो खांसने के लिए या हिचकी आने के लिए हिकअप्स आती हैं आपको, तो डायफ्राम का मेन रोल होता है और इसके लिए नाइट्रेट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो नाइट्रेट्स हमारे लंग्स में जो हमारे लंग्स का कंजेशन है उसे क्लियर करता है। नाइट्रेट्स हमारे लंग्स फंक्शन को बढ़ाता है, नाइट्रेट्स डायफ्राम के फंक्शंस को बढ़ाता है और ये ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स जो मरीजों को होती हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे नीलबदरी के बारे में, जिसे हम ब्लूबेरीज भी कहते हैं। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी का होता है और ये एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी का होता है, जिसकी वजह से हमारे लंग्स के अंदर जो एलर्जीज होती हैं या जो इन्फ्लेमेशन स्वेलिंग होती है उसे दूर किया जा सकता है। तो एंटी इन्फ्लेमेटरी मतलब कि ये हमारे शरीर के अंदर कहीं भी अगर इन्फ्लेमेशन होता है या फिर हमारे फेफड़ों के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है या फिर हमारे लंग्स के अंदर कोई एलर्जिक प्रॉब्लम होती है तो ये एंटी एलर्जिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करता है, इसलिए हमारे लंग्स के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे फ्लैक्स सीड के बारे में, जिसे अलसी भी कहा जाता है। फ्लैक्स सीड्स के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है और इसके अंदर मैग्नीशियम भी पाया जाता है। तो फ्लैक्स सीड जो होता है, फ्लैक्स सीड जिसे हम कहते हैं, इसे हम हिंदी में अलसी कहते हैं और इसके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाया जाता है, जो हमारे अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। जो ओमेगा थ्री होता है ये अस्थमा के पेशेंट्स में जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें कम करता है, जो सांस लेने की जो हमारी प्रक्रिया होती है उसे ईजी करता है, जिसकी वजह से अस्थमा के मरीजों में बहुत राहत देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे टर्मरिक के बारे में। नंबर पाँच पर हमारा आता है टर्मरिक, जो कि हिंदी में हल्दी के नाम से जाना जाता है। टर्मरिक के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारी ऑल ओवर बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। टर्मरिक यानी कि हल्दी, इसके अंदर एक करक्यूमिन करके एक ऐसा पदार्थ होता है जो एंटीऑक्सीडेंट होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स जो चीज़ें होती हैं वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती हैं। साथ ही साथ जिनकी उम्र ज़्यादा होती है, जो ओल्ड एज के हैं, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा उपयोगी होती हैं। हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, जो हमारे शरीर में कहीं भी सूजन होने पर बहुत ही अच्छे तरीके से ये रोल प्ले करती है। तो जब भी हमारे शरीर में स्वेलिंग होती है, इन्फ्लेमेशन होता है, कंजेशन होता है, एलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स होती है, तो ऐसी स्थिति में ये हल्दी बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। करक्यूमिन जो होता है ये अल्जाइमर से भी बचाता है, कैंसर सेल से भी ये बचाता है। जिस प्रकार से हमने समझा था एंटीऑक्सीडेंट्स जो होता है वो हमारे फ्री रेडिकल्स को ब्लॉक करता है, यानी कि जो हमारे शरीर में, जो हमारे बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स घूम रहे हैं उन्हें ब्लॉक करता है हमारा एंटीऑक्सीडेंट्स। एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी प्रकार से करक्यूमिन भी बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है, जो कि हल्दी के अंदर पाया जाता है। हल्दी के अंदर करक्यूमिन पाया जाता है और ये एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी एलर्जिक और हमारे शरीर के हार्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। हार्ट जब बीमार नहीं पड़ेगा तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे, हम स्वस्थ रहेंगे। और कहीं भी स्वेलिंग होती है तो हमें दर्द होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, फिजिकल एक्टिविटी में भी हमें कम, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होंगी। करक्यूमिन ARDS यानी acute respiratory distress, COPD, allergic asthma, heart diseases के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। काफ़ी सारी बीमारियों को ये कम करता है या होने से बचा लेता है, इसलिए हल्दी का सेवन भी आप कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे गार्लिक एंड ओनियन के बारे में। गार्लिक ओनियन यानी कि लहसुन और प्याज के बारे में, इसके अंदर भी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं और ये हमारे लंग्स के लिए कॉमन कफ कोल्ड को दूर करने के लिए, एलर्जी को दूर करने के लिए, जुकाम, खांसी या एलर्जी जैसे समस्याएं जब मरीज को हो जाती हैं उन्हें दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है और हमारे लंग्स के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। तो ये पांच चीज़ें खाने से आपके लंग्स स्वस्थ रहेंगे और आपके लंग्स में कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होगी। अगर कोई प्रॉब्लम्स चल रही है तो उन परेशानियों को ये कम करेगा। तो ये पांच चीज़ें खाने से आपके लंग्स अच्छे तरीके से मजबूत हो सकते हैं और अपने लंग्स को आप बचा सकते हैं खराब होने से। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होगा। इस वीडियो से बहुत कुछ आप सीखेंगे। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे और लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।
सब्सक्राइब करें हमारे मेडिकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।